हलो फ्रेंड्स आयाम अंकीता वेलकम टू माई यूटूब चैनल दोस्तों आज हम डिस्कुशन करेंगे गस्यान एलिमेनेशन तो हम यह देखेंगे कि गस्यान एलिमेनेशन क्या होता है दोस्तों यह जो गस्यान एलिमेनेशन में थड़ है उसको मैं आपको थियोरी नहीं बताऊंगी मैं डायरेट आपको एक्जांपुल करके दिखाऊंगी अगर हम एक्जांपुल में डेस्क्राइब करेंगे तो आपके लिए बहुत ही इजी होगा तो इसलिए मैं एक्जांप तो दोस्तों यहां पर मैं क्या करूंगी यह जो एक्जांपुल है यह सिस्टम ओफ लिनियर एक्वेशन है तो हम यह गस्यान एलिमेशन में क्या करते हैं हम इसको एलिमेशन करके हम एक्जांप फर्म में कानवर्ट करेंगे तो दोस्तों यहां पर मैं एक्वेशन को लेकर convert करूंगी लेकिन उसकी second part में मैं matrix को लेकर आपको दिखाऊंगी कि matrix में हम Gaussian Elimination method कैसे कर सकते हैं यहां पर हम Gaussian Elimination कैसे put करेंगे या Gaussian Elimination क्या है तो दोस्तों हमारे पास three equation है L1, L2 and L3 एकलम form में क्या होता है बहां पर हम जो variables लिये थे बहां पर हम pivot variables and free variables find out किये थे तो pivot variable हम किसको बढ़ रहे थे जो हमारे fast and non-zero entries होता है तो दोस्तों यहां पर मैं क्या करूंगी यह जो first equation है उसको मैं सेमी रहने दूंगी लेकिन second equation and third equation मैं क्या करूंगी दोस्तों यहां पर देखिए यह जो first entries हो रहा है यह जो x है एक से हम पर pivot variable है तो अगर आप pivot variable किसको बोलते हैं यह आप नहीं जानते तो मैं इसकी लिंक description में दे दूंगी आप बहां में जाके देख सकते हो तो दोस्तों यह जो x को मैं pivot variable ले रहे हूं इसका मतलब second and third equation में एक स्ट्रम नहीं होगा तो नहीं होगा का मतलब क्या है हम इस एक स्ट्रम को remove करेंगे second and third equation में तो हम कैसे remove करेंगे दोस्तों यहां पर देखिए यहां पर एकस है और यहां पर टू एकस है तो मैं क्या करूंगी अगर फास्ट एक्वेशन में माइनस टू मल्टिप्लाइ करूंगी तो मुझे क्या मिलता है देखिए तो यहां पर मैं माइनस टू मल्टिप्लाइ करूंगी फास्ट एक्वेशन में तो मुझे क्या मिलता है minus 2x plus 6y plus 4z equal to minus 12 तो second equation जो है उसको मैं वही रहने दूँगी जो लिखा है बस वही लिख दूँगी तो 2x minus 4y minus 3z equal to 8 दोस्तो देखिए अभी हमारे पास ही जो दो equation आ गया है यहां पर अगर मैं दो equation को आत करूँगी तो यह minus 2x plus 2x cancel हो जाएंगे यहां पर दोस्तो देखिए यहां पर आ रहा है 2y then plus z equal to minus 4 तो दोस्तो देखिए हमारे पास और एक new equation आ गया है similarly मैं क्या करूँगी L3 में भी x ट्रॉम को remove करूँगी तो x ट्रॉम को मैं कैसे remove कर सकते हूँ दोस्तो यह दोना equation को compare किजिए यहां पर minus 3x है यहां पर shift x है तो similarly मैं क्या करूँगी equation 1 में plus 3x plus 3 multiply करूँगी तो 3 into L1 तो मुझे क्या मिल रहा है 3x minus 9y minus 6z equal to 18 तो दोस्तो जो थार equation है वो same ही रहेंगे तो यहां पर minus 3x plus 6y plus 8z equal to minus 5 दोस्तो दखिए अभी मैं क्या करूँगी यह दोनो equation को मैं addition करूँगी तो मुझे यहां पर क्या मिल रहा है plus 3x minus 3x तो cancel हो जाएए then second में यह minus 3y plus 2z equal to 13 तो दोस्तो यहां पर देखिए मुझे दो equation और मिल गया है दोस्तो अभी मैं क्या करूँगी यहां पर जो equation है ना L2 and L3 यह दोनो equation को remove करके मैं क्या करूँगी यह L2 के place में यह equation और L3 के place में यह equation मैं put करूँगी तो यहां पर मैं इसको remove कर लेती हूँ दोस्तो second equation में मैं यह put करूँगी तो देखिए दोस्तो यह क्या है 2y plus z equal to minus 4 and third equation में यह put करूँगी तो minus 3y plus 2z equal to 13 तो दोस्तो देखिए यहां पर जो second equation है यहां पर y हमारी pivot variable हो गया है तो लेकिन third equation में क्या हो रहा है third equation में y terms है तो हम क्या करेंगे third equation में y terms को remove करेंगे तो similarly हम बैसे ही remove कर लेते हैं जैसे किये थे तो यहां पर मैं L1, L2 and L3 equation में रही हूँ तो L2 को मैं क्या करूँगी L2 में मैं 3 multiply करूँगी तो 3 into L2 तो मुझे क्या मिल रहा है यहां पर 6y plus 3z equal to minus 12 फिर में 3 equation में 2 multiply करूँगी तो 2 into L3 equal to minus 6y plus 4z equal to 26 तो दोस्तों देखिए यहां पर दोनो equation आ गया है इस दोनो equation को मैं आप करूँगी तो यहां पर plus 6y minus 6y cancel हो जाएंगे दिल यहां पर 7z equal to 14 तो यहां पर मुझे 7z equal to 14 मिल रहा है दोस्तों अभी हम क्या करेंगे यहां पर जो हम 3 equation पाढ़ेंगे उस 3 equation को हम यहां पर replace कर लेंगे तो दोस्तों देखिए मैं फिर से यहां पर लिख रहे हूँ x minus 3y minus 2z equal to 6 then 2y plus z equal to minus 4 then 7z equal to 14 तो दोस्तों यहां पर इस equation को इस system of linear equation को ध्यां से देखिए दोस्तों यह x जो है यह first private variable है then यह second private variable है यह third private variable है तो यहां पर आप धान से देखिए यहां पर जो x है यहां पर x नहीं है और यहां पर भी नहीं है और यहां पर जो private variable हुआ ही है third equation नहीं है तो इसका मतलब क्या हो रहा है अगर system of linear equation इस type of linear equation के साथ यह इसको हम equivalent form भी बोल सकते हैं तो अगर एक system of linear equation एकलन form में रहता है और उसको हम कैसे convert किये अगर इस type हम convert करके एकलन form में convert कर सकते हैं तो इसको हम Gaussian Elimination बोलेंगे तो यहां पर Gaussian Elimination क्यों पढ़ते हैं अगर हम एसे Gaussian Elimination यूज करके हम एसे equation में convert कर पाए तो हमारी जो solution of system of linear equation है वो easy हम find out कर सकते हैं तो इसको हम कैसे find out करते हैं आप देखिए तो यहां पर में equation 1 यहां पर equation 2 और इसको में equation 3 दे देती हूँ then from equation 3 equation 3 में मुझे क्या मिल रहा है 7z equal to 14 तो दोस्तों इसको मैं लिख सकती हूँ z equal to 14 by 7 and equal to 2 तो देखिए दोस्तों कितना easily हम z का value पागे है similarly अगर यहां में मैं क्या करूँगी दोस्तों यहां पर process आप ध्यान रखिए क्योंकि यह जो process में कर रही हूँ यहां पर यह process ही बहुत ही important है आपको सारे problems आपको इस तरह सर्व करना है तो मैं क्या करूँगी इस जो value है putting the value of putting the value of z in equation 2 तो दोस्तों मैं जब element कर रही थी मैं उपर से लेकर निच्चे element कर रही थी मतलब पहले first equation को देखी then second equation को देख रही थी then फिर third equation को animation की तो यहां पर हम जब value put करेंगे हम निच्चे से उपर put करके जाएगे तो पहले हम निच्चे क्या पाए z का value पागे अभी उस z का value को मैं second equation में put करेंगे तो यहां में मुझे क्या मिल गाए second equation में 2y plus 2 equal to minus 4 then 2y equal to minus 6 and y equal to minus 3 दोस्तो यहां पर देखिए मुझे y और z का value मिल गया है तो अभी मैं क्या करूँगी आप बताए तो अभी मैं क्या करूँगी उस दोनों value को मैं equation 1 में put करूँगी तो मैं direct लिखती हूँ x minus 3 into minus 3 minus 2 into 2 equal to 6 तो मुझे यहां पर देखिए दोस्तों क्या मिल रहा है x minus this is plus 9 minus 4 equal to 6 then x plus 5 equal to 6 then x is equal to 1 तो दोस्तों यहां पर देखिए यह जो हम x, y, z हमारी जो unknowns थे वो अभी हमको find out हो गया है तो यहां पर x is equal to 1, y is equal to minus 3 and z equal to 2 तो दोस्तों देखाना कितना easy है अगर हम Gaussian elimination method के बारे में जानगे तो हमारी पास जो भी system of linear equation होगा हम उसको easily find out कर सकते हैं लेकिन दोस्तों यहां पर important चीज़ क्या होता है अगर हम इससे element करके जाएंगे लेकिन कुछ देर में हमको पता चलेगा कि बहां पर degenerate equation आ रहा है तो अगर आप degenerate equation के बारे में नहीं जानते तो उसकी link में आपको discussion में देदूंगी degenerate equation आ जाता है तो तो भी हमारी problem हो जाती है तो problem क्या होती है बहां पर degenerate equation किस type of equation होता है जिस type of equation होता है वैसे ही उसकी solution exist करता है अगर degenerate में हमारी क्या होता है left hand side and right hand side equal ना हो अगर left hand side and right hand side equal ना होता है तो तो भी solution exist नहीं करेंगे अगर equal हो जाएंगे तो बहां पर solution exist करेंगे Degendered equation में क्या होता है Either आपको solution नहीं मिलेंगे Other अगर मिल रहा है तो वो infinite solution देंगे यह दोनों कैसे ही हो सकता है अगर either आपको solution मिल रहा है तो वो solution infinite solution होगा अगर नहीं मिल रहा है तो वो no solution हो जाएंगे ठीक है दोस्तों तो ये थी Gaussian Elimination के बारे में और इसके Part 2 में मैं आपको दिखाऊंगी कि Matrix में हम कैसे Gaussian Elimination पूट करेंगे और दोस्तों ये बहुत ही इंट्रेस्टिंग है और इसको आप मतलब Rank हो, Nullity हो, इस मतलब Linear Algebra जो Start होता है ये पेहल स्टेफ है जहांपे हम Linear Algebra बोलो तो Start करेंगे दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो like and share जरूर करना and subscribe to my channel for more updates thanks for watching